जामिया में हजारों की दादाद में जहां लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं वहां हमारे कुछ दोस्त हैं जो घरीप पांच हैं नमपर में जो यहां भूक हरताल कर रहे हैं और हम इनसे जानना चाहें कि भाई आप लोग क्यों यह कर रहे हैं और कप से यह भूक हरताल कर रहे है उसी का एक शकल है हम इस्ट्रेंट हैं और ये जो हमारा शुरू हुआ है वो इसलिए शुरू हुआ है कि जिस तरह से गौर्णमेंट यानि की बेजेपी सरकार ने CA, NRC, NRP ये सब लाकर धर्म के बुनियाद पे लोगों की बाटने की कोशिस कर रही है तो हमारे चात रहे हैं हम पढ़ते हैं तो जरूरी है कि उसका इंप्लेमेंट होना चाहिए तो इंप्लेमेंट कैसे होगा हम किसी भी गलत चीज़ को लागू नहीं होने देंगे इसका विरोध कर रहे हैं एक चीज, दूसरी चीज ये है कि जिस तरह से हम विरोध सांती पुन तरीके से कर रहे थे, पुलिस द्वारा हिंसा की गई, हमारी लैबरीरी तोड़े गए, हमारे साथियों को मारा गया, और उसके बाद भी पुलिस खामोस नहीं हुई तो हम तीन स खड़े हुए, जब दूसरे स्टेट में खड़े हुए तो वहां आप देखेंगे यूपी के सुरतेहाल क्या है, वहां किस तरह से लोगों को मारा जा रहा है, दबाया जा रहा है, घर से माय बहनों को निकाल के मारा जा रहा है, तो ये सारी चीजें जो हैं, और हमारे जब तक सरकार जो है एनार्सी, C.A. और N.P.R. को वापस नहीं लेती है और हमारे जो साथी अभी जेल में उनको नहीं छोड़ती है और वो लोग जो सांतिपुन तरीके से आंदोलन कर रहे हैं या आवाज उठा रहे हैं और उन पर जुल्म करना बंद नहीं करती है तब तक आंदोलन चलता रहे हैं जामिय की सरजमीन से आप लोग कब से ये स्ट्राइक कर रहे हैं और कब तक इन करने का एरादा है और हम इस देश को टूटने नहीं देंगे हम एक एजुकेटेड लोग है और एजुकेशन अगर होती है जिसके पास वही लड़ाई को लड़ता है वही समझता है चीजों को जो भी संता में लोग बैठें हुए हैं वो पड़े लिके तो है नहीं वो कुछ भी अपने हिसाब से कोई भी लोग बनाएंगे हम उससों ऐसे नहीं कर सकते हैं यह हमारा समविदानिक अधिकार है और हम इसके लिए लड़ेंगे और इन्शालला जी जождतेंगे लाखो की तादात में सारे हिन्दुसान भर में बालके दुनिया भर में लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं इसके खलाफ आप समझते हैं कि जो कहते हैं कि नखार ख्ाने में तूती की आवाश कौन सुनेगा तो आप पांच लोग जो स्ट्राइक कर रहे हैं, हंगर स्ट्राइक जो अपने आपको तकलीद दे रहे हैं, बहुत ही सक्त होता है, तो आप समझते हैं कि आपकी आवाज कहीं किसी गोशे में पहुंचेगी? यूके में एक लड़की ने सिर्फ एक लड़की ने प्रोटेस्ट करके पूरे सरकार को गिरा दिया था, तो हम इतना माददा रखते हैं ये पांच लड़के और पूरी दुनिया में जहां जहां भी ये प्रोटेस्ट हो रहा है, हम लोग इतना माददा रखते हैं और इतना जी बिल्कुल जैसे हम लोगों ने जब प्रोटेस्ट शुरू किया तब भी हम हमने यहां से शुरू किया था उसके बाद आप देख रहे होंगे तमाम विश्व विद्वालों ने हमारे देश ने और विदेशों ने हमारा सपोर्ट करना सुरू किया चूंकि यह समविधान है तो जितने भारती समविधान को मानते हैं वो हमारे साथ है आज हम चार है पांच है लेकिन जरूरी नहीं कि तादात यही रहेगी आज यहां पर पांच लोग है तो कल और कहीं तस लोग 20 लोग पूरे मुल्क में लोग बैठेंगे क्योंकि समविधान को बचाने की बात ह तो द्रूर हमारी बात सुनी जाएगी और हमारे साथ लोगह आएंगे तो कितना गांदी जी से ispire है गांधी क्या है कि सरकार ने क्या किया है सरकार gat lesson की वैशार्त की इपनाई व्होंने गांधी जीका चसमा लगा दिया सचता भ्यांट जबकि अगर गांधी देश अपना रहे हैं यह सिर्फ गाधिगीरी नहीं है यह प्रोटेश करने का एक तरीका है एक मेठर जिसको हम लोग अपना रहे हैं और जरूर हमारी आवास सुने जाए किस माध्यम से आप जामिया के सीनियर स्टुडेंट लग रहे हैं तो किस तरह से यह मुव्मेंट जो आप ल को में नर्सी कि यहाना है उससे वापस लिया जाए और इसके प्रोटेश्ट में जो लोग इसके विरूद में सड़क पर आये थे उनकी ऊपर बरबड़ता पुरुद पुरुद प्लीजम पीटा है उनके घरों को उनके प्रोपर्टियों को बर्बाद किया है मुकदमों में घलत मुकदमों में फसा के जेल के सलाकों की पीछे धकेला है जब तक ही वापस नहीं करेंगे ये हमारा स्ट्राइक चलता रहेगा और आखरी दम तक और ये नहीं सुनेंगे यह हमारा जो हिंदुस्तान है बहुत खुशूरत हिंदुस्तान है यहां के लोगों का दिल बहुत खुशूरत है जब आज हम पांच बैटे हैं तो पूरा हिंदुस्तान बैटेगा जब पूरा हिंदुस्तान बैटेगा तो यह सरकार में चंद लोग बैटे हुए हैं यह बह चल रहा हूं और होसला दे रहा हूं और इंशालला जीत हमारी होगी, समिंधान की जीत होगी, हिंदुस्तान की जीत होगी। आप लोग जिस तरह से प्रोटेस्ट कर रहे हैं आप जामिया के अलमनी है तो आपने कभी ऐसा अनप्रिसिडेंटेट हुआ है कि सारे हिंदुस्तान ने जो है जामिया के आवास को सपोर्ट कर और जिस तरह से आज बीड़ थी यहां प्रोग्राम में तो ऐसा कभी आपने दे है बीजेपी के सरकार आती है इनके टारगेट में तीन इनविश्टिया होती है जामिया मिलिया इसलाम में एमियो और जैनियू सन 2000 में भी जब इनकी गौश्म्रेंट थी इसी तरह से तंडो रचाया था उस वक्त मैं स्टूडेंट था जामिया मिलिया का और हम लोगोंने किया था साड़े तीन सो लड़कों को इन्होंने केस में डाला हुआ था हम तेरे दिन भूखर ताल पे थे फ्लोर पर आकर के हम लोगों ने पारलियमेंट को घहराओ किया सोनिया गांधी ने काउट किया मुलाहिमसीग यादों होंक रेंट किया फिर पॉर्पारां इन इंको हमारे शली केस को विद्वा करना पड़ा सारे लड़कों Спस JP करना पड़ा को różnych बहुत वह नहीं है ऐसा लेंकि हम जंग कर गर जितने दिश्वास कर दो हम सही रास्ते पर हैं हम घलत Wak नहीं है हमारे जो हमारी जो डिमांड है समिधान को बचाने की डिमांड है और हम अपने समिधान के लिए अपनी जान तक भी दे सकते हैं यह भुखर ताली क्या है बाद रहे शुक्र आपके यह बताई के जो आप लोगी स्ट्राइक कर रहे हैं तो इसका अंजाम तो कोई नहीं जानता है लेकिन आप समझते हैं कि आपको सपोर्ट मिलेगा है इतनी दुनिया भर में इतने प्रोटेस्ट हो रहे हैं सब्सक्राइब, आप क्या समझते हैं कि आपको के कोई नजर रहे तेखी ये डेष्य ये गांधी का देश है और गांधी ने इसी सतिय अहिंशा और सथीयागरह से इस देश को आजादी दिलाई आज भी इस देश में गांधी के मानने वाले बहुत हैं गांधी के देश में गांधी के जो गांधी का जो सत्यागर है था और गांधी के जो लड़ाई लड़ने का तरीका था उसको जानने वाले उसको मानने वाले उसको समझने वाले बहुत है अगर हम यहाँ पर hunger strike करते हैं तो हमारे साथ पूरा देश खड़ा है पूरे दुनिया खड़ा है हमारे साथ इस वज़े से हमें यह उम्मीद है सरकारे तो आती है चली जाती है सरकार कोई कभी पर्मानेंट नहीं होता लेकिन देश पर्मानेंट है यहाँ की जो आवाम वो पर्मानेंट है गांधी का विचार है वो पर्मानेंट है उसको लेकर अगर हम खड़े हैं तो इंशालला पूरी आवाम हमारे साथ खड़ी रहेगी पूरा मुल्क पूरा देश पूरा पूरी दुनिया हमारे साथ खड़ी रहेगी और हमें ये उम्मीद है कि लड़ाई हम जीतेंगे सरकार को आज ये अकल जुटना पड़ेगा और हमारी बात को माननी होगी और वे जो समीधान की धज्जिया उड़ा रहे हैं और इनार्सी जैसे बिला करके एक्ट बना करके उसे वाफिस लेना पड़ेगा बहुत द्वाइश शुक्रिया पर कि